ओडिशा के पूरी से कॉंग्रेस उमिद्वार सुचरिता मुहंती ने अपना नाम वापस ले लिया है। वजय बताई है फंड की कमी। सुचरिता का कहना है कि उन्हें चुनाव में पार्टी की ओर से लड़ने के लिए पैसे नहीं मिले। आपको बता दे ही पूरी से वो बीजेपी के उमिद्वार संबित पात्रा है। वो पार्टी ने मुझे वो चुनाव पूरी की में एंपी पराती थी और मुझे चुनाव लेड़ने के लिए बैसिक मिनिममम फंड चाहिए था। बत पार्टी वो समर्थ नहीं रहा मुझे वो फंड देने के लिए। आपको रेटन तकेट रहा है। पार्टी पार्टी नहीं के लिए प्राटी है। शुट जी ब्राजमौन मॉहांती है। मैं उनकी बैटी हूँ। और इंद्रा जी के साथ मिनिस्टर में थे। ओडिसा में PCC प्रेसिडेंट थे। ओडिसा असेंबली की स्पिकर थे। दो टाइम एंपी थे। और ओडिसा कंग्रेस उन्होंने बनाया था। और उन्होंने कभी भी कंग्रेस नहीं चुड़ा। मेरे DNA में वही उन्हीक फुन है। में भी कभी कंग्रेस नहीं चुड़ूँगी। कंग्रेस का जो आइडियोलोजी राहूल जी मेरा लीडर है। मैं आम वरी इंस्पायड, आड्मेर हिम। और मैं उनको प्राइम मिनिस्टर देखना चाहती हूँ। मैं कोई दूसरी पार्टी जाने का सवाल नहीं उड़ता। मैं वरी मुच एक लॉयल सोलजर अफ माई पार्टी। कंग्रेस की कोई भी कैंडिडेट वहां टिकेट लेके लडेंगे। मैं उनके साथ रहूंगी। और मेरा सपोर्ट उनके लिए हंडेट परसंट है। इसमें कोई डाउट नहीं है।